हेलो एवरीवन, आज की क्लास में हम संपूर्ण इतिहास में आधुनिक भारत के बारे में पढ़ेंगे, जिसमें कि हम ब्रिटिश साम्राज्य के भारत में आगमन तथा उनके शासन के बारे में पढ़ेंगे। पिछली क्लास में हमने प्रमुख आयोगों के अध्यक्ष के बारे में पढ़ा था, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप वहां जाकर उस वीडियो को देख सकते हैं। आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप चैनल तथा Whatsapp group को भी ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। क्वेश्चन की तरफ बढ़ने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें तथा बेल बटन को हिट कर दें, जिससे कि आपको वीडियो सबसे पहले प्राप्त हो। चलते हैं क्वेश्चन की तरफ। Go to the first question. Bharat में व्यापार करने के लिए ब्रिटिशों को किसके द्वारा अधिकार प्रदान किया गया? The right answer is option second, महारानी एलिजाबेथ प्रथम के द्वारा ब्रिटिशों को भारत में व्यापार करने का अधिकार प्रदान किया गया। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। बंगाल, बिहार और उड़ीसा के दीवानी अधिकार अंग्रेजों को कब प्राप्त हुए? The right answer is option first, वर्ष सत्रह सौ पैंसठ में बंगाल, बिहार और उड़ीसा के दीवानी के अधिकार अंग्रेजों को प्राप्त हुए। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। ब्रिटिश ताज, ब्रिटिश क्राउन ने भारत के शासन का अधिकार ईस्ट इंडिया कंपनी से अपने हाथों में कब लिया? द राइट आंसर इज अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद वर्ष अठारह सौ अंठावन में ब्रिटिश क्राउन ने भारत का शासन का अधिकार ईस्ट इंडिया कंपनी से अपने हाथों में ले लिया। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। किस अधिनियम द्वारा बंगाल के गवर्नर को बंगाल का गवर्नर जनरल कहा जाने लगा? The right answer is option first, regulating act सत्रह सौ तिहत्तर के तहत बंगाल के गवर्नर को बंगाल का गवर्नर जनरल कहा जाने लगा। Go to the next question. Bengal का प्रथम गवर्नर जनरल कौन था? The right answer is option second, Lord Warren Hasting Bengal का प्रथम गवर्नर जनरल था। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। रिंग फेंस नीति का संबंध किससे है? The right answer is option second, Lord Warren Hasting का संबंध रिंग फेंस नीति से है। रिंग फेंस नीति सुरक्षा प्रकोष्ठ या घेरे की नीति को कहा जाता है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। किस अधिनियम के तहत बंगाल के गवर्नर जनरल को भारत का गवर्नर जनरल कहा जाने लगा? The right answer is charter act अठारह सौ तैंतीस के तहत भारत के गवर्नर जनरल को, बंगाल के गवर्नर जनरल को भारत का गवर्नर जनरल कहा जाने लगा। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ।
कलकत्ता में एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना के समय बंगाल का गवर्नर जनरल कौन था? The right answer is option second, Lord Warren Hasting. Asiatic Society की स्थापना के समय बंगाल का गवर्नर जनरल था। Go to the next question. किस अधिनियम के तहत भारत में कंपनी के अधीन क्षेत्र को पहली बार ब्रिटिश आधिपत्य का क्षेत्र कहा गया? The right answer is Pitt's India Act सत्रह सौ चौरासी के तहत कंपनी के अधीन क्षेत्र को पहली बार ब्रिटिश आधिपत्य का क्षेत्र कहा गया। Go to the next question. किस गवर्नर ने बंगाल में द्वैत शासन प्रणाली का समाप्त किया? The right answer is option second, Lord Warren Hasting ने बंगाल में द्वैत शासन प्रणाली को समाप्त किया। इसकी शुरुआत बंगाल में सत्रह सौ पैंसठ में हुई थी। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। किस अधिनियम के तहत कंपनी के कर्मचारियों को निजी व्यापार करने और भारतीय लोगों से उपहार व रिश्वत लेना प्रतिबंधित कर दिया गया? The right answer is option first, regulating act सत्रह सौ तिहत्तर के तहत कंपनी के कर्मचारियों को निजी व्यापार करने तथा भारतीय लोगों से उपहार व रिश्वत लेना प्रतिबंधित कर दिया गया। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। किस गवर्नर जनरल पर महाभियोग का मुकदमा चलाया गया? The right answer is Lord Warren Hasting. Go to the next question. Calcutta में उच्चतम न्यायालय की स्थापना कब की गई? The right answer is option second, वर्ष सत्रह सौ चौहत्तर में कलकत्ता में उच्चतम न्यायालय की स्थापना की गई रेगुलेटिंग एक्ट सत्रह सौ तिहत्तर के तहत। इसमें एक मुख्य न्यायाधीश तथा तीन अन्य न्यायाधीश थे। सर एलिजा बे इम्पे पहले मुख्य न्यायाधीश थे। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। सिंध पर ब्रिटिशों ने कब कब्जा किया? The right answer is option third, वर्ष अठारह सौ तिरालीस में सिंध पर ब्रिटिशों ने कब्जा किया, जिसका नेतृत्व लॉर्ड एलनबरो ने किया था। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। किस अधिनियम के अनुसार यह व्यवस्था की गई कि न्यायालय हिंदुओं के निजी कानून से हिंदुओं तथा मुसलमानों के निजी कानूनों के हिसाब से मुसलमानों के वाद तय करेंगे? वाद मतलब मुकदमे तय करेंगे। The right answer is option third, amending act सत्रह सौ इक्यासी के तहत, अमेंडिंग एक्ट अर्थात संशोधन अधिनियम सत्रह सौ तिहत्तर को संशोधन को में संशोधन किया गया था, जिसको अमेंडिंग एक्ट कहा गया, के तहत यह व्यवस्था की गई कि न्यायालय हिंदुओं के निजी कानूनों के से हिंदुओं तथा मुसलमानों के निजी कानूनों से मुसलमानों के वाद तय करेंगे। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। लॉर्ड कॉर्नवालिस का कब्र कहाँ स्थित है? The right answer is option third, Lord Cornwallis का कब्र गाजीपुर में स्थित है तथा इन्होंने स्थायी बंदोबस्त तथा लोक सेवा के प्रवर्तक के रूप में भी इन्हें जाना जाता है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। किस अधिनियम के तहत भारत में कंपनी के व्यापार एकाधिकार को समाप्त कर दिया गया? The right answer is Charter Act 1813 के तहत कंपनी के एकाधिकार को भारत में समाप्त कर दिया गया, परंतु कंपनी का चाय का व्यापार तथा चीन के साथ व्यापार में कंपनी को एकाधिकार प्राप्त था। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। किस अधिनियम के तहत यह व्यवस्था की गई कि बोर्ड ऑफ कंट्रोल के सदस्यों तथा उनके कर्मचारियों को भारतीय राजस्व से ही भुगतान किया जाएगा? The right answer is Charter Act Charter Act सत्रह सौ तिरानवे। चार्टर एक्ट सत्रह सौ तिरानवे के तहत यह व्यवस्था की गई कि बोर्ड ऑफ कंट्रोल के सदस्यों तथा उनके कर्मचारियों को भारतीय राजस्व से ही भुगतान किया जाएगा। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। आंग्ल नेपाल युद्ध किसके शासनकाल में हुआ था? The right answer is Lord Hastings के कार्यकाल में वर्ष 1815 में आंग्ल नेपाल युद्ध प्रारंभ हुआ था, जिसका समापन सुगौली की संधि के द्वारा किया गया। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तथाकथित कुशासन के आधार पर किस गवर्नर जनरल ने मैसूर राज्य के प्रशासन को ब्रिटिश साम्राज्य में मिला लिया? The right answer is option third, Lord William Bentinck ने कुशासन के आधार पर मैसूर राज्य को वर्ष 1831 में ब्रिटिश साम्राज्य में मिला लिया। Go to the next question. ठगों का उन्मूलन किसके नेतृत्व में हुआ? The right answer is option second, Captain Sleeman के कार्यकाल में नेतृत्व में ठगों का उन्मूलन हुआ। उस समय लॉर्ड विलियम बेंटिंक भारत के गवर्नर जनरल थे। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। किस अधिनियम के तहत कंपनी के राजनीतिक तथा वाणिज्यिक कार्यों को पृथक पृथक किया गया? The right answer is Pitt's India Act सत्रह सौ चौरासी के तहत कंपनी के राजनीतिक तथा वाणिज्यिक कार्यों को अलग अलग किया गया। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। किस अधिनियम के तहत गवर्नर जनरल तथा काउंसिल को सर्वोच्च न्यायालय के क्षेत्राधिकार से मुक्त कर दिया गया? The right answer is सत्रह सौ इक्यासी अमेंडिंग एक्ट के तहत। संशोधन अधिनियम सत्रह सौ इक्यासी के तहत गवर्नर जनरल तथा काउंसिल को सर्वोच्च न्यायालय के क्षेत्राधिकार से मुक्त कर दिया गया। Go to the next question. Bharat में पहली RAILWAY लाइन कब शुरू की गई? The right answer is option second, वर्ष अठारह सौ तिरपन में लॉर्ड डलहौजी के कार्यकाल में भारत में पहली रेल लाइन शुरू की गई मुंबई से थाने के बीच। Go to the next question. किस अधिनियम के तहत गवर्नर जनरल के लिए नए विधान परिषद का गठन किया गया? The right answer is ऑप्शन फर्स्ट, चार्टर एक्ट अठारह सौ तिरपन के तहत गवर्नर जनरल के लिए नई विधान परिषद का गठन किया गया, जिसमें कि छः नए पार्षद जोड़े गए, जिसे हम छोटी संसद के नाम से भी जानते हैं। आज की क्लास में बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें तथा बेल बटन को हिट करें, जिससे आपको वीडियो सबसे पहले प्राप्त हो। Thank you very much.